हम आज इस इस पाठ में पढ़ेंगे तोरली नाम का सूत्र। यह तोरली सूत्र पर सवर्ण करता है।
जी
आप अष्टाध्यायी में देखेंगे तो इससे पहले कहीं से परसवर्ण की अनुवृत्ति आती है।
अनुस्वारस्य ही पर
अनुस्वार से यही परसवर्ण सूत्र से परसवर्ण की अनुवृत्ति आती है। तो तोरली परसवर्ण, ये पूरा सूत्र क्या हो जाएगा? तोरली सूत्र पूरा इतना ही है, पर ये कोष्ठक में लिख देता हूं पर सवर्ण, यानी यहाँ पर एक इस शब्द की अनुवृत्ति आती है। तो, तो क्या होता है, अब इस तोरली सूत्र को हम ऑपरेशन करते हैं। तोरली सूत्र का ऑपरेशन करेंगे तो इसमें दो शब्द हैं। पहला शब्द है तोह और दूसरा शब्द है ली। तोह में क्या है? षष्ठी विभक्ति लगी है। महेश जी तोह में कौन सी विभक्ति लगी?
जी जी सर।
षष्ठी।
षष्ठी सप्तमी।
ली में लगी है सप्तमी, ठीक है।
जी।
और परसवर्णा में लगा प्रथमा। ये हम सामान्य रूप से जानते हैं कि जिस शब्द में षष्ठी विभक्ति लगी हो उसके स्थान पर जिसमें प्रथमा लगा है वो होता है, और जिसमें सप्तमी लगी है उसके तुरंत पहले, ठीक है ना, जिसमें सप्तमी लगी है उसके तुरंत पहले हो।
तुरंत पहले।
तो इस सूत्र का पूरा अर्थ क्या होगा? तवर्ग के स्थान पे। तू मतलब क्या होता है? तवर्ग।
तवर्ग।
कुचु टू तू पू पढ़ा है ना हमने, तो तू यानी होता है तवर्ग, तव तोह यानी तवर्गस्य स्थाने, तोह मतलब तवर्गस्य स्थाने।
जी जी जी। तवर्गस्य स्थाने।
षष्ठी जहां लगा है वहां आपको स्थाने जोड़ना है, षष्ठी स्थाने योगा हमने पढ़ा है।
योगा। जी।
तो अगर कहीं भी षष्ठी विभक्ति लगी है तो हमको अर्थ निकालते समय क्या जोड़ना है? स्थाने जोड़ देना है।
स्थाने।
तो क्या होगा? तोह स्थाने ली परसवर्ण, ये पूरा अर्थ हो जाएगा। आप इसका वृत्ति पढ़ लेंगे तो वृत्ति में क्या लिखा है? तवर्गस्य, ये लिखा है ना, तो हाँ परसवर्ण।
तवर्गस्य लकारे परे परसवर्ण।
तो देख लीजिए, तोह यानी तवर्गस्य, तू का अर्थ होता है तवर्ग, तोह मतलब तवर्गस्य, तवर्ग के स्थान पर ली यानी लकारे परे, तुरंत बाद में क्या हो?
तवर्ग।
ल, तो क्या हो जाता है? परसवर्ण हो जाता है। अब सूत्र का पूरा सिद्धांत जो है ना, बहुत सरल सूत्र है, बहुत हद से ज्यादा सरल सूत्र है। केवल यह यह ध्यान रखिए, पहले क्या होना चाहिए? तवर्ग, और उसके प्लस में क्या होना चाहिए? ल, केवल ल। तो क्या हो जाता है? परसवर्ण हो जाता है, बाद वाले वर्ण का सवर्ण हो जाता है।
बाद वाले वर्ण का सवर्ण।
तो ल के कितने सवर्ण है बताइए? ल के दो ही सवर्ण है। ल दो प्रकार का होता है, एक ऐसा वाला ला होता है और एक ऐसा वाला ला होता है।
अनुनासिक अनुनासिक।
अनुनासिकान अनुनासिकाभ्याम
अनुनासिका नासिक भेदेन यवला द्विधा।
यवला ये पढ़ा है ना हमने? अनुनासिक और अनुनासिक भेद से यवल य व ल ये दो प्रकार के होते हैं। तो ये ल के दो ही सवर्ण है ना?
जी।
तो अब समझिए, पूरे सूत्र का अर्थ ये है कि पहले तवर्ग हो, सुनिएगा, पहले तवर्ग हो, उसके तुरंत बाद ल हो, तो तवर्ग के स्थान पर भी इन दोनों ल में से कोई ल आ जाता है।
जी सर। आ जाएगा।
बस यही इतना है, ठीक है।
जी सर।
दो उदाहरण बता देता हूं, एक सामान्य ये वाला ला का और एक इस वाले ला का। दो उदाहरण हम बता देते हैं आपको, वो समझ लेंगे तो आप इस सूत्र को समझ गए, इस सूत्र के विशेषज्ञ बन जाएंगे। जैसे अब देख लीजिए, एक है तत्, ठीक, लयः, ठीक, तत् लयः।
जी। लय।
यहां तवर्ग है कि नहीं?
है।
अथवा मान लीजिए तद होता तो भी तद है, द है ना, तो भी तवर्ग है।
तो भी तवर्ग होता है।
अगर त है या द है तो भी तवर्ग है ना यहाँ, और उसके तुरंत बाद ल है।
जी जी।
तवर्ग हो उसके तुरंत बाद ल हो तो तवर्ग के स्थान पर भी ल हो जाता है। बस पर सवर्ण यानी इस ल का सवर्ण हो जाता है, ठीक।
जी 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 जी।
ये इस ल के सवर्ण ल दो प्रकार का है, ऐसा वाला और ऐसा वाला। महेश जी यहाँ कौन वाला आएगा?
यहाँ ये पहला वाला ला है।
क्योंकि ये त अनुनासिक वाला नहीं है, त चांद बिंदु वाला नहीं है, अनुनासिक वाला नहीं है, तो त के स्थान पर ये वाला आएगा, ये वाला नहीं, ठीक।
जिस जात का है उसी जात का है।
तो त के स्थान पे मान लीजिए क्या हो गया, हो गया ल, तो जोड़ दीजिए क्या हो गया, जो इसको जोड़ देंगे तल्लया हो जाएगा ना, तल्लया।
तल्लयः। जी।
इसी तरह तत् लिखति तल लिखति,
सर यहाँ तद लय होता तब भी तो
तभी तल्लया, तत् लिखति तल लिखति, यही होगा।
यहाँ सर तद भी हो सकता है।
तद भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, तद और तद दोनों विकल्प से बनते हैं।
जसवंते लग जाएगा झलम जसवंत।
हाँ हाँ, झलाम जसोनते। तो अब देख लीजिए तत् और तल्लया ये हो गया। अंतिम इसका उदाहरण एक है जो यहाँ दिया है, जो हमें समझना विशेष रूप से, जिसमें लोग गलतियां करते हैं, विद्वान प्लस लिखति। विद्वान लिख रहा है, ठीक, विद्वान लोग टेढ़ा मेढ़ा भी लिखते हैं, तो विद्वान लिखति।
जी।
यहाँ विद्वान में ये ना तवर्ग है कि नहीं, तवर्ग के तुरंत बाद ला है कि नहीं, तवर्ग हो उसके तुरंत बाद ला हो तो इस तवर्ग के स्थान पर भी ला हो जाता है, ठीक।
है। है। पर सवर।
तवर्ग हो उस तवर्ग के तुरंत बाद ला हो तो तवर्ग के स्थान पे भी ल हो जाता है। अब इस न के स्थान पे इन दोनों ल में से इस ल का सवर्ण होना है, यानी ये चाहे ये, क्या लिखेंगे आप? न का उच्चारण स्थान मुख नासिका दोनों है, अनुनासिक है, तो न के स्थान पे जो ल आएगा ये ल अनुनासिक वाला आएगा, ठीक है महेश जी।
हाँ सर।
न के स्थान पे जो ल आएगा कौन सा आएगा, ये कि ये बाद वाला?
ये वाला नया वाला सेकंड वाला।
क्यों? क्योंकि न अनुनासिक है, न का उच्चारण स्थान मुख और नासिका दोनों है, दंत और नासिका दोनों है, तो इस ल का उच्चारण स्थान भी दंत और नासिका दोनों है, ठीक।
यह
यह अनुनासिक होने के कारण इसके स्थान पर अनुनासिक वाला आएगा। तो अब मान लीजिए इस न को हटा दिया हमने, इस न को हटा के क्या कर दिया, ला कर दिया। जोड़ के लिख दीजिए, यही विद्वान लिखती सही है। ये लिखने का तरीका एकदम सही है, स्पष्ट।
अब समझ में आया
अब कुछ लोग इसको नहीं लिख पाते हैं, आज के कंप्यूटरी भाषा में यह स्पष्ट रूप से नहीं लिखा जाता है तो इसको इस तरह से भी लिखते हैं। किस तरह से? यह कंप्यूटर नहीं समझ पाता तो ऐसे लिख देता है, क्योंकि कंप्यूटरी भाषा के अनुसार हलंत के बाद ये वाला चंद्रबिंदु नहीं लग पाता। कंप्यूटर में आप कहीं भी हलंत कर दिया उसके ऊपर चंद्रबिंदु नहीं लग पाता।
दो मात्रा लेगा ही नहीं कर
तो यहाँ क्या होता है ना, यहाँ कुछ लोग ऐसे इस पे लगा देते हैं, पर ये गलत है। आप अनुनासिक किसको बना रहे हैं? व, ई, द, व, आ, ये अ को अनुनासिक बना दे रहे हैं, जबकि आ अनुनासिक नहीं है।
ला आधा वाला ला आधा वाला ला।
अनुनासिक क्या है? ला है। जो तवर्ग न के स्थान पे जो ला हुआ है वह ला ही अनुनासिक। तो विद्वान लिखत ये वाला लिखने का तरीका एकदम सही है, ये तरीका। ला को हलंत ही लिख के उसके अनुनासिक कर दीजिए, या ला हलंत न लिखें, न, ला हलंत न लिखें तो भी ये जो अनुनासिक वाला चिन्ह है ना, ये जो अनुनासिक वाला चिन्ह है ये ला के ऊपर हो, ठीक है, किसके ऊपर हो? ऐसे ला के ऊपर हो और ई की मात्रा भी हो, ये सही।
हाँ अब सही बना।
ये कंप्यूटर में होगा नहीं, पर शुद्ध व्याकरण के अनुसार यही है। तो इस सूत्र का संक्षेप में अर्थ ये है, हाँ, इस सूत्र का संक्षेप में अर्थ यही है कि तवर्ग हो, तवर्ग के तुरंत बाद ला हो, तो तवर्ग का कोई भी वर्ण हो उसके स्थान पे ला हो जाता।
घूंघट के अंदर घूंघट।
त होगा तो भी उसको ला हो गया, था होगा तो भी उसको ला हो जाएगा, द होगा उसको भी ला हो जाएगा, ध होगा उसको भी ला हो जाएगा, और ना होगा उसको भी ला हो जाएगा, अनुनासिक वाला। यही इतना बात है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो इस सूत्र में इतना ही है। आप देखेंगे वृत्ति में क्या लिखा है, तवर्गस्य लकारे परे पर सवर्ण।
लकारे परे पर सवर्ण।
तवर्ग के स्थान पर तुरंत बाद में लकार हो ल तो पर सवर्ण होता है, यानी ल का सवर्ण हो जाता है।
तो पर सवर्ण।
पर में क्या है? ल, उसका कोई सवर्ण आ जाता है, यानी ल या न आ जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, ये तो हम जान भी नहीं।
तो अब इस सूत्र में इतना ही है, विद्वान लिखती केवल एक ही उदाहरण दिया है।